आप यहां पर प्रोल्म्स तो बहुत सारी होती है जैसे काडिक रिदी मियाज बोलते हैं आज कल वैल्विलर प्रॉब्लम्स होती है आज की बोलते हैं अगर आटरी में हमारी ब्लॉकेज है तो फोड़ी ब्लॉकेज ए तो उसमें कई बारी स्टट डाल दिया जाता है कुछ सालों बात पता चलता है कि दूसरी आटरी में भी ब्लॉकेज हो गई तो यहां पे आईरवेदा बहुत हेल्प करता है आगे के लिए आप अपना heart को बचाना चाहते हैं, उस blockage को reverse करना चाहते हैं, तो फिर हम Ayurveda में बहुत सारी medicines हैं, so many herbs are there which we can use to, you know, ये blockage को खतम करने के लिए हम use करते हैं. अगर किसी को high blood pressure है, तो वो एक silent killer माना जाता है, अगर हम उसको समय रहते ठीक नहीं करते हैं अपने blood pressure को, तो आगे चल कर heart problems आ सकती हैं, या obesity को, तो obesity देखिए आज कल एक बहुत बड़ा कारण है, बच्चों में obesity हो रही है, तो कहीं न कहीं जब obesity होती है, तो इसका मतलब है कि हमारा जो body में fat, जो है, वो accumulate हो रहा है, और फिर हमारी arteries में भी जब ये fat accumulate होता है, तो फिर आगे चल कर heart diseases का खत्रा बढ़ जाता है, कुछ patients ऐसे ज़रू होते होंगे, जो फर्क दिखता होकर बताते होंगे, तो किस तरीका के changes बताते हैं, body में आया, जिससे बताता है, मुझे कुछ फरक लग रहा है, what is that? तो हम पहले ही plant-based medicines लें, तो इसमें अर्जुना टी बहुत हेल्प करती है, जिनको heart problems है, वो भी ले सकते हैं, और जिनको heart problems नहीं है, जो healthy है, वो भी अर्जुन टी को daily routine में ले सकते हैं, तो आज कल बहुत patients आते हैं, वो बोलते हमें जो है, क्यामिकल्स नहीं लेना है, हमे plant-based medicines ही लेनी है, और उससे हमें बहुत effect देखने को मिलते हैं, अगर मैं बात करूं की heart patients की, तो heart patients भी जो है, उनकी, जो है, हम arteries हैं, उनकी blockage को, जो है, वो हम reverse कर सकते हैं, with the help of these herbs. की तुसी हजे तक आपने दिन दी शरुवात, केमिकल नार बणी होई, चा तो कर रहे हो, ते सौरा दिन, ऐसे डिक फील कर रहे हो, ना ना ना, चा नी शटनी, बस प्लैनेट आयुर्वेदा दी, अर्जुन टीपी नी है, ए तो आडी सेहत दी है, best friend. आयुर्वेदा.com